नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और ये जो HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे ये मिशन एलाइड का जो है पार्ट है। हर एक क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले आने वाले एग्जाम्स के लिए। जैसे कि अभी आपने देखा कि ये जो high court junior office assistant का पेपर हुआ, इसमें आपको हेल्प मिली। Definitely Himachal Pradesh public service commission के सभी एग्जाम्स में ऐसे ही आपको हेल्प मिलेगी, ये आप मान के चलिए, जैसे कि पहले मिलती रही है। क्वेश्चन नंबर वन से अभी हम स्टार्ट करेंगे, हर क्वेश्चन को डिटेल से डिस्कस किया जाएगा। बोलते हैं which of the following company is constructing the Uhl stage three hydro electric project. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी जो है वो उहल चरण थ्री जल विद्युत परियोजना का निर्माण कर रही है। अगर हम उहल चरण थ्री परियोजना की बात करते हैं तो इसको जो एग्जीक्यूट कर रही है वो बी वी पी सी एल कर रही है। ये B V P C L आपने नाम नया सुना होगा, पूरा नाम सुनिए आपको समझ आ जाएगा। पूरा नाम है इसका Beas valley power corporation limited. Beas valley power corporation limited जो है वो इसका पूरा नाम है। और ये कितने मेगावाट की परियोजना है तो ये आप जानिए कि ये परियोजना जो है बी वी पी सी एल के अंडर जो कंस्ट्रक्ट की जा रही है सौ मेगावाट की जो है वो परियोजना है। अब डिटेल से थोड़ा सा और जानेंगे तो कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएंगे। हिमाचल प्रदेश जो स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड लिमिटेड है ना, वो सताईस जल विद्युत परियोजनाओं को जो है इनका संयंत्र जो है चालू करता है। तो ये एक परियोजना है उहल थ्री परियोजना जो कि सौ मेगावाट की है। ब्यास वैली के द्वारा, Beas valley power corporation limited के द्वारा जो है ये निर्माण किया जा रहा है, इसका निर्माणाधीन है, कंस्ट्रक्ट की जा रही है अभी। अब ये जो बी वी पी सी एल है ना, ये Himachal Pradesh state electricity board limited की एक सहायक कंपनी है। तो ये आप ज़रूर ध्यान रखना है कि ये एक कंपनी है, सहायक कंपनी जो Himachal Pradesh state electricity board limited की है, ये आप ज़रूर ध्यान रखना। और साथ में आप ये ध्यान रखें कि 2021-22 के दौरान Himachal Pradesh state electricity board limited ने जो है वो बिजली संयंत्रों से जो है वो दो हज़ार दो सौ तीन एम यू यू जो ऊर्जा है उसका जो है वो उत्पादन किया है। और 2022-23 में जो है एक हज़ार नौ सौ अठतीस एम यू ऊर्जा का उत्पादन जो है वो किया गया। और 2023 में जो है वो दो सौ बाईस एम यू का अनुमान जो है वो लगाया गया है। तो 2021-22, 2022-23 और 2023 में कितना अनुमान लगाया गया है। 2023 का अनुमान ज़रूर ध्यान रखें, ये अनुमान है सिर्फ दो सौ बाईस एम यू का, ये आपने ध्यान रखना है। और इससे पहले जो 2022-23 का है वो है एक हज़ार नौ सौ अठतीस, एक हज़ार नौ सौ अठतीस एम यू ऊर्जा का उत्पादन जो है वो करेगी। ये सारा ध्यान रखें। तो ये सारा बेसिक कॉन्सेप्ट आपने यहाँ से क्लियर कर लिए जो थोड़े थोड़े बने। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं Himachal Pradesh, the state of Himachal Pradesh constituted its first finance commission in. तो फाइनेंस कमीशन आए, अगर हम पहले फाइनेंस कमीशन की बात करते हैं कि हिमाचल प्रदेश में फर्स्ट फाइनेंस कमीशन जो था वो कब कब जो था वो कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, तो ये 1994 में किया गया था। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। कब किया गया था जी? 1994 में किया गया था। इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल से जानकारी देखेंगे तो कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएंगे। फर्स्ट स्टेट फाइनेंस कमीशन जो HIMACHAL PRADESH का आया वो अप्रैल 1994 में आ गया। इसने जो पीरियड कवर किया था, इसने पीरियड कवर किया था 1996 से लेकर 2001 का जो पीरियड था, ये इसने अपने रिकमेंडेशन पर जो था वो कवर किया था। अगर हम स्टेट फाइनेंस कमीशन की बात करते हैं तो देखो स्टेट फाइनेंस कमीशन के बारे में पता होना चाहिए कि फाइनेंस कमीशन जो है, फाइनेंस कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और फाइनेंस कमीशन जो है वो आर्टिकल नंबर दो सौ अस्सी, टू एट्टी नंबर आर्टिकल के तहत जो है वो फाइनेंस कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है। इसका आर्टिकल 280 जो है वो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है किस तरह की बॉडी है, तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। फाइनेंस कमीशन जो होते हैं इसका, इसमें चेयरमैन होते हैं और चार अदर मेंबर होते हैं। चेयरमैन जो है वो अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के और मेंबर जो हैं ये भी अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट के द्वारा ही किए जाते हैं। ये सारा आप फाइनेंस कमीशन के बारे में ध्यान रखें। जैसे HIMACHAL PRADESH public service commission जो एग्जाम कंडक्ट करवाएगा वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ना, वैसे ही स्टेट फाइनेंस कमीशन भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ये आपको पता होना चाहिए। ये सारा जान लिया। हाँ, इस तरह का एक क्वेश्चन हमने HIMACHAL PRADESH के बारे में और भी पढ़ा था गिरिराज पत्रिका में, वो रिवाइज करना भी ज़रूरी है। तो हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि HIMACHAL PRADESH state legal services authority है, इसके जो हैं वो नए एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जो हैं वो बनाए गए हैं। वो बनाए गए थे जस्टिस त्रिलोक सिंह चौहान, उनका नाम ज़रूर ध्यान रखें। तो ये हो गया जी इंपॉर्टेंट यहाँ से। नेक्स्ट वन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट वन में बोले बोलते हैं कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं और शिमला कालका रेलवे लाइन के बारे में स्टेटमेंट्स हैं। करेक्ट वन स्टेटमेंट आपको बतानी है। सबसे पहली स्टेटमेंट देखिए, बोलते हैं steam locomotive engine was commissioned in 1906 की यहाँ पर स्टीम जो लोकोमोटिव इंजन था उसको 1906 में कंस्ट्रक्ट किया गया था। It was used to drive train till 1970 की इससे ट्रेन जो था वो 1970 तक चलाई गई। तीसरी स्टेटमेंट बोल, स्टेटमेंट में बोलते हैं the steam engine was repaired and rehabilitated in 2001 की 2001 में ये जो स्टीम इंजन था इसकी मुरम्मत की गई और इसका पुनर्वास किया गया। इन सारी स्टेटमेंट्स को अगर आप जानते हैं थोड़ा भी तो ये सारी की सारी स्टेटमेंट्स सही है। थोड़ा सा डिटेल से डिस्कस करेंगे ताकि कॉन्सेप्ट और भी ज़्यादा क्लियर हो जाए, भूले ना आपको कुछ भी। तो बोलते हैं कि जो स्टीम इंजन था इसको 1971 में आउट ऑफ सर्विस जो था वो कर दिया गया था। रिहेबिलिटेट इसको टू, 2001 में किया गया था। ये स्टीम इंजन जो था ये कमीशन हुआ था 1906 में और ट्रेन इससे चलती थी और 1917 से पहले या फिर 1970 तक चलती रही। वैसे ही फिर रिप्लेस भी हुआ, बी-, बीच में चलकर डीजल इंजन आ गया और 1971 में इस इंजन को आउट ऑफ सर्विस जो था वो कर दिया गया था। 1970-71 आप ध्यान रखें इस तरह से। अगर हम बात करते हैं ना कालका शिमला रेलवे लाइन के बारे में तो ये 96 किलोमीटर लॉन्ग है। नाइनटीन 186.54 किलोमीटर एग्जैक्टली है। 1903 में इसको इनॉग्रेट किया गया था। किसने इनॉग्रेट किया था? लॉर्ड कर्जन के द्वारा जो था वो इसको इनॉग्रेट किया गया था। इसमें जो टनल्स आती हैं वो 103 टोटल नंबर ऑफ टनल्स जो हैं वो आती हैं। इसमें आपने ध्यान रखना है कि सबसे लंबी जो टनल आती है वो बड़ोग टनल जो है वो आती है। इसके जो चीफ इंजीनियर थे वो थे मिस्टर एच एस हरिंगटन, उनका नाम ध्यान रखना है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बनता है वो यूनेस्को में इसको शामिल जो है वो किया जा चुका है यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में। तो कौन से ईयर में किया गया था? 2008, 2008 में जो था वो यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में इसको शामिल किया गया था। तो ये सारे क्वेश्चंस आपने यहाँ से ध्यान रखने हैं। ये बेसिक क्वेश्चंस हैं बहुत ही ज़्यादा और एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं in which year did Mandi conspiracy led by Mian Jawahar Singh and Rani Khairgarhi take place. तो बोलते हैं कि मियाँ जवाहर सिंह और रानी खैरगढ़ी के, के नेतृत्व में मंडी संयंत्र जो था वो किस वर्ष हुआ था। मंडी कॉन्स्पिरेंसी का एक क्वेश्चन भी मोस्ट एक्सपेक्टेड माना जाता है एग्जाम में कि पूछ लिया जाएगा। तो ये पहले तो ध्यान रखना है कि 1914-15, 1914-15 में जो था ये लेड किया गया था। अब किसके द्वारा किया गया था, एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ लेता है। Who among the following was the main leader of Mandi conspiracy. तो मियाँ जवाहर सिंह और रानी खैरगढ़ी, ये जो था वो मेन इसके क्या थे, लीडर थे या फिर जिन्होंने इसको लीड किया था आगे चलकर, वो ध्यान रखें। डिटेल से अगर आप कुछ जानते हैं ना तो देखो जो ऑल इंडिया लेवल पर आंदोलन या क्रांतियां हो रही थी कहीं ना कहीं पर उनका प्रभाव हिमाचल में देखने को भी मिल रहा था। इसी तरह से मंडी कॉन्स्पिरेंसी भी हुई। इसमें क्या हुआ था, 1914 में, 1914 में जो था इन लोगों ने क्या किया, अपनी क्रांतिकारी गतिविधियां जो था वो तेज कर दी थी। ये ज़्यादातर प्रभावित जो थे ये गदर जो एक संगठन था उससे प्रभावित थे। गदर अखबार भी एक चला था, अगर आपको हिस्ट्री में ध्यान हो तो गदर अखबार जो है वो प्राय मंडी में उपलब्ध रहता था। तो इस तरह से जो है ये लोग यहाँ से प्रभावित थे। इसमें जो मुख्य जो इनका क्रांतिकारी संगठन बना था तो इसमें जो देशभक्त सदस्य मुख्य रूप से आते थे उसमें मियाँ जवाहर सिंह थे, सिद्धू खराड़ा थे, बद्रीनाथ थे, दिलीप सिंह थे, लोंगू राम थे, तो ये सब यहाँ पर मुख्य रूप से आते थे। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक योजना बनाई कि मंडी में ब्रिटिश सुप्रिटेंडेंट जो है, मंडी के जो वजीर हैं और अन्य अंग्रेज अफसर जो हैं, इनको मारने की योजना जो था वो बनाई। अब योजना बनाने के लिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्रांतिकारी योजनाओं के लिए धन भी तो चाहिए था, धन जुटाने के लिए इन्होंने नागचला में जो था वो सरकारी खजाना जो था वो लूटा। अब सरकारी खजाना लूटा तो इन्होंने घटना में, इस घटना में जो था वो दिलीप सिंह थे, एक पंजाब के एक क्रांतिकारी निधान सिंह थे पंजाब के, इनको जो था वो पकड़ लिया गया। अब ये पकड़े गए तो पुलिस ने टॉर्चर किया, पुलिस ने टॉर्चर किया तो इन्होंने संगठन का सारा भेद खोल दिया। परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि मियाँ जवाहर सिंह, बद्रीनाथ, ज्वाला सिंह, लोंगूराम इनको पकड़ लिया गया। रानी खेरनगढ़ी थी, इनको क्या किया गया, रियासत से ही निकाल दिया गया। और सिद्धू खराड़ा जो थे, सिद्धू खराड़ा एकमात्र ऐसे व्यक्ति थे जो यहाँ से भाग निकलने में जो था सम, जो था वो जो कह सकते हैं कि सक्सेसफुल जो था वो रहे थे।
तो इस तरह से मंडी संयंत्र केस के अंदर जो था ये सब हुआ था। ये आप अलग अलग क्षेत्रों में और भी घटनाएँ होती रही। 1916 में बाबा कांसीराम भी जो था वो लड़ाई में कूद पड़े थे, उन्होंने अपने वहाँ पर लड़ाई को लीड किया। बाद में चलकर और सारी मूवमेंट्स हुई, परंतु यहाँ से हमने मेन लीडर्स जान लिए, ये षड्यंत्र कब हुआ ये जान लिया, इसमें किस तरह से नागचला में कॉन्स्पिरेंसी करने का, धन लूटने की योजना बनाई गई जिसमें कुछ लोग पकड़े गए, वो सारी चीज़ें आपने जान ली किस तरह से ये दब दब गया बाद में चलकर। इन्फ्लुएंस मुख्य रूप से गदर पार्टी का रहा था। आगे बोलते हैं where is carp fish seed farm in Bilaspur district of HIMACHAL PRADESH. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH के बिलासपुर जिले में कॉर्प मछली जो है एक, इसका फार्म, तो ये है दियोली में, ऑप्शन बी सही आंसर है। दियोली बिलासपुर में डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में जो है पड़ता है। और दियोली में आपको पता है कि वन ऑफ दी जो बिगेस्ट या फिर आप कह लीजिए कि एशिया का सबसे बड़ा, एशिया का सबसे लार्जेस्ट जो फिश ब्रीडिंग फार्म है वो भी जो है वो यहाँ पर स्थित है। 1961-62 में जो था वो दियोली फिश फार्म की स्थापना की गई थी। अब ये दियोली कहाँ पर स्थित है? दियोली घाघस बिलासपुर के समीप जो है वो स्थित है। आपने ये साथ में ज़रूर जो यहाँ पर जोड़ लेना है कि दियोली फिश फार्म जो है वो कौन सी नदी के किनारे लगता है, तो ये अली नदी के किनारे लगता है। अली खड्ड भी है, अली खड्ड जो है वो सतलुज की जो है वो सहायक नदी है, सतलुज की सहायक नदी है। और सतलुज जैसे ही आगे जाती है तो बिलासपुर शहर के शहर जो है वो सतलुज नदी के किनारे बसा हुआ है। अब संधू ग्राउंड कहाँ पर स्थित है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। संधू ग्राउंड जो है वो बिलासपुर में स्थित है। लुहणू ग्राउंड कहाँ पर है, ये भी बिलासपुर में स्थित है। कि बिलासपुर में इतने ज़्यादा ग्राउंड हैं बड़े बड़े, तो लुहणू ग्राउंड को ही जो है वो संधू ग्राउंड कहा जाता है। बहुत बार हमने पहले भी जाना है। और जो नलवाड़ी मेला होता है वो यहीं पर होता है, मार्च के महीने में नलवाड़ी मेला होता है। ये इंपॉर्टेंट एक लाइन होगी, चेन हो गई क्वेश्चंस की, जो आपको एक साथ याद रखनी है सारी की सारी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following pass join Kangra to Bharmour. तो बोलते हैं यहाँ पर देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा कांगड़ा को भरमौर से जोड़ता है। अब कुछ दर्रे हैं HIMACHAL PRADESH के जो अलग अलग स्थानों को जोड़ते हैं आपस में। अब कांगड़ा को भरमौर से जोड़ने वाला दर्रा इनमें से कौन सा है, तो आपने ध्यान रखना है कि निखोरा दर्रा, निकोड़ा भी इसको कहा कहीं पर लिखा गया है, निखोरा दर्रा ध्यान रखना है कि ये किसको जोड़ता है, कांगड़ा को भरमौर से जोड़ता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो गया। अब कांगड़ा को भरमौर से क्या कोई और दर्रा भी जोड़ता है, अगर जोड़ता है तो उसका नाम क्या है। क्या भरमौर जो है वो डिस्ट्रिक्ट चंबा में पड़ता है तो वहाँ पर और भी दर्रे स्थित हैं। पहले ध्यान रखिए कांगड़ा को भरमौर से जो दर्रे जोड़ते हैं उसमें निखोरा दर्रा, सिंगूर दर्रा, इंद्रहार दर्रे जो है वो मुख्य रूप से आ जाते हैं। अब ध्यान रखना है साथ में कि चंबा जो है, चंबा को कांगड़ा से कौन सा दर्रा जोड़ता है। चंबा को कांगड़ा से, चंबा डिस्ट्रिक्ट जो है उसको कांगड़ा से जोड़ते हैं। चौरी दर्रा हो गया, तोरी दर्रा हो गया, भीम घसूतड़ी दर्रा हो गया, वारू दर्रा हो गया। वारू दर्रा बहुत इंपॉर्टेंट है, अलाइड सर्विसेज में पूछा गया है।
वारू दर्रा जो है वो कांगड़ा को चंबा से जोड़ता है। जालसू दर्रा हो गया, जलासू दर्रा भी इसको कह सकते हैं, जालसू दर्रा जो है ये भी जो है वो कांगड़ा को चंबा से जोड़ता है। कुछ ऐसे दर्रे बताइए जो चंबा डिस्ट्रिक्ट में ही स्थित हैं। तो ऐसे दर्रे जो चंबा में स्थित हैं, जैसे कि चंबा को जो पांगी से जोड़ेंगे, जैसे कि साच दर्रा हो गया, दराती दर्रा हो गया, ये चंबा को पांगी से जोड़ेंगे। चंबा को जम्मू साइड से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो पादरी दर्रा जो है वो चंबा को जम्मू से जो है वो जोड़ता है। दुलची दर्रा ऑप्शन में दिया गया है, ये मंडी को जो है वो कुल्लू से जो है वो जोड़ता है। इस तरह से उन दर्रों की डिटेल्स हो गई जो एग्जाम में पूछे जाते हैं या पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है, बोलते हैं which among the following raja of Kangra fell in love with a Gaddi girl. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से कांगड़ा के किस राजा को एक गद्दी लड़की से जो था वो प्यार हो गया था। तो ये थे कांगड़ा के राजा संसार चंद, ऑप्शन सी सही आंसर है। कांगड़ा के राजा संसार चंद थे, नोखू नाम था गद्दिन का, उसके साथ इनको प्यार हो गया था। संसार चंद के बारे में डिटेल से जानते हैं, रिवाइज करते हैं। संसार चंद का जन्म 1765 में हुआ था। अब 1765 में इनका जन्म हुआ, इनको जो राज सिंहासन मिला या राजगद्दी पर ये कब बैठे थे, तो सबसे बड़ा भाई होने के कारण ये 1775 में ही राजगद्दी पर जो था वो बैठ गए थे। अब राजगद्दी पर बैठ के इनके कार्यकाल के दौरान क्या हुआ, इनके कार्यकाल के दौरान बहुत हलचल हुई, ये बहुत फेमस रहे। पहले तो इन्होंने पहाड़ी रियासतों को ही जो था वो अपने अधीन करने की कोशिश की थी, बहुत तंग जो था वो पहाड़ी। अब बिलासपुर के साथ इनकी लड़ाई हो जाती है 1795 में। 1795 में संसार चंद बिलासपुर पर चढ़ाई कर देते हैं। उस टाइम यहाँ के जो शासक हुआ करते थे महान चंद हुआ करते थे, वो सारे छोटे भी थे, तो इनकी माता थी नगर देवी इनका जिनका नाम था। इन्होंने सिरमौर के राजा जिनका नाम धर्म प्रकाश था, धर्म प्रकाश से सहायता मांगी। धर्म प्रकाश जो था वो सहायता लेकर पहुंच गए। अब जब कहलूर पहुंचे तो दोनों तीनों सेनाओं के बीच कह लीजिए, दोनों सेनाओं के बीच कह लीजिए, क्योंकि कहलूर और सिरमौर जो था वो यूनाइट होकर लड़ रहे थे कांगड़ा के अगेंस्ट, तो इनके बीच युद्ध हुआ। ये जो लड़ाई हुई इसमें धर्म प्रकाश जो था वो अनफॉर्चुनेटली मारे गए। कहलूर की सेना को यहाँ पर हार जो था वो माननी पड़ी थी। संसार चंद ने सतलुज के दाहिने वाले किनारे क्षेत्र को अपने अधिकार में ले लिया था और यहाँ पर एक किला बनवा दिया जिसको छातीपुर किला जो था वो कहा गया। तो इस तरह से कहानी हुई। अब बिलासपुर के मन में कहीं ना कहीं पर, कहलूर के मन में कहिए, कहीं ना कहीं पर बात तो थी कि बदला तो लिया जाएगा कैसे ना कैसे करके। इन्होंने गोरखाओं को जो था वो इन्वाइट कर दिया। गोरखा यहाँ पर 1805 में अमर सिंह थापा की अध्यक्षता में चालीस हजार सैनिकों के साथ जो था यहाँ पर आप पहुंचे। गोरखा मैंने पहले भी बताया है कि बताया था कि बहुत क्रूर हुआ करते थे। ये क्या करते थे, ये नहीं देखते थे कि जब मार रहे हैं तो किसी जीवित वस्तु को मार रहे हैं या निर्जीव वस्तु पर आक्रमण कर रहे हैं। ये बहुत क्रूरता के साथ जो था वो लूटपाट और मारते थे। इन्होंने संसार चंद को हरा दिया महल मोरिया में, जो हमीरपुर में प्रेजेंटली पड़ता है, वहां पर इनका युद्ध हुआ था। संसार चंद को कांगड़ा किले में जाकर शरण लेनी पड़ी थी। अमर सिंह थापा ने क्या किया, अपनी सेना के साथ काफ़ी कोशिश की थी कांगड़ा किले को जो है वो कैप्चर कर लिया जाए, घेरा रखा कांगड़ा किले को, परंतु नहीं जो था वो उसके ऊपर आक्रमण कर पाए।
उसके बाद संसार चंद इतने दिन जो था वो किले में ही बन, अपने किले में ही जो था वो रहे। फिर उन्होंने अपने भाई को भेजा कि जाओ और महाराजा रणजीत सिंह से जाकर सहायता मांगो। तो महाराजा रणजीत सिंह से सहायता मांगी गई और 1809 में ज्वालामुखी की संधि हुई। संधि होने के पश्चात जो था वो कांगड़ा का किला जो था वो महाराजा रणजीत सिंह को देना पड़े था, कुछ गांव भी देने पड़े थे, इस तरह से संधि हुई थी। तो इस तरह से जो था फिर ये शिफ्ट हो गए सुजानपुर को। सुजानपुर की होली जो होती है फिर इन्होंने ही स्टार्ट करवाई थी। सुजान सुजानपुर के साथ इनका काफ़ी लगाव था। तो ये सारी घटनाएं जो था वो हुई थी, ये सारी आपने जान ली। गद्दन के साथ इनको प्यार हुआ था, नोखू नाम था गद्दन का, और संसार चंद थे राजा जिनको प्यार हुआ था। ये सारा आप ध्यान रखें। बलोखरा सीरीज में कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट हम डिस्कस कर रहे हैं, जल्दी ही अगला पार्ट भी आएगा। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं who is the author of travel in western Himalaya. तो बोलते हैं कि ट्रैवल इन वेस्टर्न हिमालय किताब है, इसके ऑथर कौन है। जो बड़ी बेसिक बेसिक किताबें हैं वो तो आपने बहुत बार पढ़ी हैं, अब भूलती भी नहीं है क्योंकि रिवाइज ही हमने इतनी बार। अब आप कहेंगे कि ये ट्रैवल इन वेस्टर्न हिमालय किताब जो है ये नई किताब है, नई किताब है परंतु राइटर पुराने ही हैं जिनका नाम आपको पता है वो है M S Randhawa, option C सही आंसर है। अगर इनका पूरा नाम ऑप्शन में दे दिया जाए तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाएंगे क्योंकि हम एम एस रणधावा भी अक्सर पढ़ते हैं। इनका पूरा नाम है मोहिंद्र सिंह रणधावा, जिनके द्वारा ये किताब लिखी गई है। इन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी, स्पेसिफिक रूप से पेंटिंग्स को लेकर इन्होंने बहुत काम जो था वो किया है किताबों के ऊपर। तो इनके द्वारा कांगड़ा पेंटिंग किताब भी जो है वो लिखी गई है, ये भी आपने साथ में जोड़ लेनी है। और और भी बहुत सारे राइटर हैं जैसे कि ए पी एफ हारकोर्ट हो गया, इनके द्वारा Himalayan district of Kullu and Lahaul Spiti किताब जो है वो लिखी गई है। जे सी बार्न्स हो गया, जे सी बार्न्स के द्वारा भी एक किताब लिखी गई है जो अक्सर एग्जाम में जो है वो पूछी जाती है। तो उस किताब का क्या नाम है? उसका नाम है रिपोर्ट ऑफ कांगड़ा। या फिर एक और किताब भी इनके द्वारा लिखी गई है वो है सेटलमेंट किताब और लाहौर 1989 किताब इनके द्वारा लिखी गई है। जेपी लयाल के द्वारा कौन सी किताब लिखी गई है? तो इनके द्वारा जो किताब लिखी गई है वो भी इंपॉर्टेंट है, उसका नाम भी ध्यान रखें। उसका नाम report of land revenue settlement of Kangra Punjab 1956-72 Lahore 1875, ये किताब इनके द्वारा लिखी गई है। ये तो ऑप्शंस के राइटर हो गए, जो ऑप्शन में राइटर दिए गए हैं उनके द्वारा लिखी गई किताबें हो गई। जो हमारे एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं उनको तो रिवाइज करना ज़रूरी है ही, जैसे जैसे कि W G W G Archer के द्वारा Indian painting from Punjab hills किताब लिखी गई है, जे सी फ्रैंक के द्वारा हिमालयन आर्ट किताब लिखी गई है। इनके अलावा विलियम मूरक्राफ्ट ने ट्रैवल इन HIMACHAL PRADESH किताब लिखी है और एल सी पांडे के द्वारा जो है वो प्राचीन हिमाचल किताब लिखी गई है। एल सी प्रार्थी के द्वारा जो है कुल्लू देश की कहानी किताब लिखी गई है। तारीख रियासत सिरमौर किताब रणजौर सिंह जी के द्वारा लिखी गई है और शांता कुमार जो HIMACHAL PRADESH के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, एमपी रह चुके हैं, उनके द्वारा धरती है बलिदान की किताब, पहाड़ बेगाने नहीं होंगे, लाजो किताब, हिमालय पर लाल छाया किताब, देश भगत स्वामी विवेकानंद, ये किताबें जो है वो लिखी गई हैं। तो नोटेड हैं सारी की सारी, इनको ध्यान रखें।
अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं first recipient of Paramvir Chakra major Somnath Sharma died on. तो मेजर सोमनाथ शर्मा का देहांत कब हुआ था? बहुत बार हमसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछ जाता है कि पहला परमवीर चक्र अवार्ड किसको दिया गया था, तो सही कर कर आ जाते हैं एग्जाम में क्वेश्चन कि मेजर सोमनाथ शर्मा को दिया गया था। परंतु इनका देहांत कब हुआ था? इनका देहांत जो था ये शहीद हुए थे 3 नवंबर 1947 को। ऑप्शन ए सही आंसर है। ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि अभी कुछ एक ऐसे आइलैंड हैं अंडमान निकोबार के जिनका नाम बदलकर रखा गया है परमवीर चक्र अवार्डीज के ऊपर। तो परमवीर चक्र अवार्डी मेजर सोमनाथ शर्मा भी जो है वो उनमें से एक हैं जिनके नाम पर जो है एक आइलैंड का नाम जो है वो रखा गया है। इनका जन्म 1923 में हुआ था। डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से जो है ये संबंध रखते हैं, ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। हिमाचल से किस किस को परमवीर चक्र अवार्ड मिल चुका है ये भी तो पता होना चाहिए। तो सबसे पहले अवार्डी इंडिया के भी हिमाचल के भी कौन थे? मेजर सोमनाथ शर्मा थे। इन्होंने 1947-48 में जो पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ था उसमें इन्होंने अपना बहुत ज़्यादा योगदान दिया था। और साथ में ध्यान रखना है कि 1962 में जब चाइना के साथ इंडिया का वॉर हुआ तो मेजर धन सिंह थापा थे, इनको शिमला से संबंध रखते हैं, इनको परमवीर चक्र अवार्ड मिला। कैप्टन विक्रम बत्रा 1999 में जो कारगिल वॉर हुआ था, ऑपरेशन विजय वहां पर चला था, उसमें इन्होंने सहयोग दिया था। मरणोपरांत इनको दिया गया। मेजर सोमनाथ शर्मा को भी मरणोपरांत दिया गया था। और राइफलमैन संजय कुमार जो बिलासपुर से संबंध रखते हैं, ऑपरेशन विजय का ही हिस्सा थे, तो इनको भी जो है ये अवार्ड दिया गया। बिलासपुर से हैं ये, इनका नाम ध्यान रखना है। परमवीर चक्र अवार्ड होते हैं और कौन कौन से अवार्ड होते हैं? परमवीर चक्र होते हैं, महावीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र जो है वो अवार्ड होते हैं। तो ये अलग अलग अवार्ड होते हैं हायरार्की में और इनको ये जो है वो दिए जाते हैं जब सेना में महत्वपूर्ण योगदान जो है वो सबसे हाईएस्ट जो होता है वो परमवीर चक्र ही होता है। और हिमाचल जिन जिन व्यक्तियों को मिला है, जिन जिन योद्धाओं को मिला है उनके नाम। परमवीर चक्र अवार्ड के बारे में अगर आप थोड़ा सा जानेंगे तो परमवीर चक्र अवार्ड जो है वो मिलिट्री का सबसे हाईएस्ट अवार्ड होता है। और परमवीर चक्र की स्थापना 26 जनवरी 1950 को की गई। और कल ही हमने एक क्वेश्चन देखा था कि first Victoria first world war में अपने कंट्रीब्यूशन के लिए विक्टोरिया क्रॉस अवार्ड किसको दिया गया है हिमाचली को, तो वो जमान जमादार लाला राम हैं जिनको ये दिया गया है। तो ये सारे क्वेश्चंस आपने ध्यान रखने हैं, इसी तरह से लिंक होते हैं और आगे भी इसी तरह से लिंक होंगे डायरेक्टली इनडायरेक्टली। अगले क्वेश्चन में पूछते हैं as per 2011 census in which district of Himachal Pradesh highest female population. तो बोलते हैं 2011 की जनगणना के अनुसार HIMACHAL PRADESH के किस जिले में सर्वाधिक महिला जनसंख्या है। बात फीमेल पॉपुलेशन की की जा रही है, तो सोच समझ कर आंसर करना। लास्ट टाइम हमने मिशन एलाइड में ही डिस्कस किया था, डिटेल से डिस्कस किया था। TELEGRAM पर भी क्विज के रूप में पोस्ट किया जा चुका है। TELEGRAM पर ज्वाइन नहीं किया है तो अपना TELEGRAM ओपन करना, वहाँ से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, आपको TELEGRAM चैनल मिल जाएगा।
क्विजीज आपको लगभग डेली प्रोवाइड करवाए जाते हैं वहाँ पर, ताकि आपकी एक प्रॉपर प्रैक्टिस जो है वो हो सके। प्रैक्टिस इज़ इंपॉर्टेंट, तो प्रैक्टिस के लिए आपकी पूरी सहायता की जाती है TELEGRAM के माध्यम से, तो जुड़ जाएं अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं। आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patience.